हमारी प्रित्वी का 71 प्रतीशत हिस्सा पानी है जरह सोचिए सिर्फ 29 प्रतीशत हिस्से पर हमारे सभी कॉंटिनेंट्स हैं और लोग बस्ते हैं और पानी में डुबा हुआ ये इलाका इतना विशाल है जिसकी कलपना भी हमारे समस्से परे है तबी तो कभी बर्मुंडर ट्रेंगल जैसी थियोरी सामने आती है तो कभी MS-370 जैसे खोए हुए विमान को खोजने में हमें सालू लग जाते हैं ऐसी ही कहानी टाइटैनिक की भी है इसके डूबने के 73 सालों तक ये भी पता नहीं चल पाया था कि समुंदर की गहराईयों मे टाइटैनिक का जहाज आखिर कहां डूबा और आज इसके मिले के 35 साल बाद भी इसे समुंदर से नहीं निकाला जा सका ये हाथसा क्यों कब और कैसे हुआ उसके बारे में मैं आपको नहीं बताने वाली लेकिन उन में से कुछ सवालों का जवाब हम जाने की कोशिश इसी समय कहे जाने वाले अंसिंकिबल रॉयल्स मेल स्ट्रीमर टाइटैनिक के साथ जो हाथसा हुआ था उसके बारे में हम सभी जानते हैं इस पर बेस्ट हॉलिवुड फिल्म को पूरी दुनिया में सराहा गया 1911 में टाइटैनिक के समुंदर में डूबने के बाद इसे ढूंडने की कई कोशिशे हुई लेकिन ये मिशन्स एक के बाद एक फेल होते गए इसी तरह 73 साल बीथ गए और इसे सन 1985 में मश्यूर ओशनो गराफर, आर्कोलोजिस्ट और अमेरिकी नेवी आफिसर रॉबिट पैलिट ने आखिरकार टाइटैनिक को खोश निकाला, टाइटैनिक का ये मलबा न्यू फाउंड लेंड के टट से 600 किलोमीटर दक्षिनपूर्व में मिला था, टाइटैनिक की इस खोश ने इतिहास के गर्ब से निकाल कर कई नए सवाल दुनिया के सामने खड़े कर दिये दो हिस्सों में टूटा हुआ ये जहाज, समुदर में 12,500 फीट, यानि की लगभग 4 किलोमीटर की गहराई में मिला था, ओफिशल रिपोर्ट कहती है कि जब ये जहाज ढूबा था, तब ये इंटेक्ट था, मतलब साबूत था, तो फिर समुदर में ये जहाज दो हिस्सो में कैसी तूट गया, टाइटैनिक दा न्यू एविडेंस डॉकुमेंटरी के अनुसार, टाइटैनिक आइसबोक से टकराने की वज़ा से नहीं, बलके शिप में लगी आग की वज़ा से डूबा था, दोस्तों जब टाइटैनिक मिला, तब इस मलबे से जहाज पर मौजू अगर ऐसा हो पाता, तो टाइटैनिक और उस हाथ से के बारे में और भी कई महप्तपून जानकारिया हमारे हाथ लगती, लेकिन दोस्तों टाइटैनिक को निकाला नहीं गया, और इस सदी की सबसे रहसे में दुरगटना का रहसय, आज भी रहसे ही बना हुआ है, आखिर क् कोशिशों और लेटस टेकनोलोजी के बाद भी टाइटैनिक को अब तक पानी से बाहर नहीं निकाला जा सका, क्या टाइटैनिक को जानबुच का नहीं निकाला जा रहा हैं? और क्यूं वो आज भी समुन्दर की अंधेरी गहराईयों में दफ्न है, दोस्तों ऐसा नहीं है कि टाइटैनिक को निकालने की कोशिश नहीं की गई 1985 में जब टाइटैनिक को खोजा गया था तब इसके हालत एक जहाज जैसी नहीं थी समुंदर में दफने टाइटैनिक की इस पुरानी तस्वीर को देखिए जहाज के नाम पर ये ज़रजर धाचे से ज़ादा कुछ भी नहीं है दुरगटना के चश्मदीदों के मुताबिक ये जहाज समुंदर तल पर एक जोरदार फोर्स से टकराया था जिसके धमक वहाँ बचे लोगों ने महसूस भी की थी इसलिए सीधे किसे केबल के जरिये या फिर ट्रडिशनल तरीके अपना कर इसे बहाँ निकालना संभव नहीं था ये चाय में जादा टाइम तक दूबे होई बिस्कुट को उठाने जैसा था ऐसे में सबसे पहला सुझाओ ये आया के समरी और मैगनेट की मदद से टाइटैनिक को बहा निकाला जाए मगर इस प्रजेक्ट के सामने कुछ हडल्स भी दे जिनमें सबसे पहला था टाइटैनिक का वजन टाइटैनिक का वजन 1,43,000 तन था और उपर से वाटर प्रेशर जो वजन को कई गुणा बढ़ा देता टाइटैनिक 3,750 मीटर की गहराई में माजूद है पानी के इतना नीचे वाटर प्रेशर बहुत ही जादा होता है इतनी गहराई में सिर्फ एक सुक्योएर सैंटीमीटर के हिस्से को निकालने में भी करीब 392 किलोमीटर का फोस चाहिए तब ना तो इतने पावरफुल मैगनेट्स थे और ना ही इतना वजन सहने वाली समरीज 21 सदी की शिरुवात तक भी सैंटीस के पास टाइटैनिक को बहा निकालने का कोई भी ठोस प्लैन नहीं था पर वो इसके लिए कुछ अन्यूजवल तरीके सोचने में भी लगे हुए थे ये तक सुझाव आए कि पिंग पॉंग बॉल की मदद से टाइटैनिक को बहा निकाला जाए जी हाँ आपने बिल्कुल सही सोना हम लाइट वेट पिंग पॉंग बॉल की ही बात कर रहे हैं कहा गया कि अगर टाइटैनिक को पिंग पॉक बॉल से भर दिया जाए तो शिप को पुश करने में आसानी होगी मगर सुझाब देने वाले लोगों ने ये नहीं सोचा कि शिप रैक तक पहुंचने में ही ये बोल प्रेशर की वज़ा से फड़ जाएंगी वहीं बैलून की मदद से भी टाइटैनिक को बाहर निकाले का एक वीर्ड आइडिया सामने आया प्लैन ये था कि हिलियंट से भरे बैलून को टाइटैनिक के साथ बांद दिया जाए और फिर वो शिप को अपने आप उपर खीश लाएंगे यानि कि वो बैलून्स को होट एर बैलून्स की तरह इस्तिमाल करना चाहते थे लेकिन हवा में बात करना बहुत ही असान है ठीक वैसा ही जैसे उल्टे पुल्टे सुझाब देना लेकिन जब बात होती है रियालिटी की, तो हमें बहुत से सवालों का सामना करना पड़ता है, उन बैलूंस को अंडर वाटर पंप कैसे किया जाएगा? इसका जवाब किसी के पास नहीं था, बात फिर वहीं आकर अटक गई, कि सवाल तो बहुत से हैं, लेकिन जवाब किसी के पास नहीं, इन्हें तिगड़मों में एक आइडिया ये भी आया, कि बर्फ की डेंटिसिटी, पाने के डेंटिसिटी से कम होती है, यही कारण है कि कॉक्टेल्स और डिंक्स में बरफ पाने के सता से उपर फ्लोट करती है, ऐसे में एक हौलाज कॉंटेक्टर, अथर मिकी इस पानी के मुकाबले हलका हो जाएगा, और सताय पर तैरने लगेगा, जिसके बाद इसे किनारे पर ले जाने में आसानी होगी, कुछ ऐसा ही आइडिया अमेरिकर इंजीनियर जॉन पीरियस ने भी दिया था, इसके लिए उन्होंने लिक्विट नैट्रोजन को इस्तिमा के मुताबिक इस प्रोजक्ट के लिए करीब आदा मिलियन टन नाइट्रोजन के जरूरत पड़ती, सवाल तो ये भी है कि इतने गहराई में लिक्विट नाइट्रोजन लेकर जाए कैसे, इधर उदर के सभी बिना सिर्पैर वाले आइडियास के बाद, एक लेजंडरी बहा निकालने के लिए, मिकल ने अपना प्रोजेक्ट पूरी के साथ प्लैन किया था, उनका कहना था कि टाइटैनिक को बहा निकालने के लिए, सबसे पहले तो उसकी गंदगी को साफ करना होगा, सालों तक समुन्दर में जमे होने की कारण, उस पर काफी सिल्ट जमी है, जिससे साफ करना बहुत जरूरी है, इसके लिए पावरफूल आटोमेटिक हाइड्रो इंसुलेशन के जरूरत होगी, जो रेक पर मौजू स्रिट को वाश करेंगे, शिप की सफाई के बाद हैवेनिटी केवल की मदद से, टैटैनिक को खाली पॉर्टून बॉर्ट से अट जरूरत पड़ेगी, मिकल की मताबिक लगवर 20 मिलियन किलो वाट आज बिजली की जरूरत इस प्रोजेक्ट में पड़ेगी, इसके प्रोजेक्ट के लिए एक फुल फ्लेश पावर प्लांट की जरूरत होगी, और उनके मताबिक ऐसा पावर प्लांट पानी के सरफेस पर बराया तो जा सकता है लेकिन future की हिसाब से उसका कोई मतलब नहीं रहेगा हलाकि floating power plant अपने आप में एक unbelievable idea होता मगर इतने गहराई में जाने वाली cables pressure की वज़ा से टूट भी सकती थी क्योंकि ये सब पानी के 4 km नीचे होना था इसलिए engineers का सुझाब था कि समरी में ही nuclear power plant इंस्टॉल किया जाए इस पर तर्क वितर्क तो बहुत हुआ लेकिन कुछ भी final नहीं हो पाया और इस project को तब तक hold करने के लिए कहा गया जब तक इसे पूरा करने के लिए advanced equipments और proper budget नहीं जुट जाता कई सालों तक Titanic को recover करने के लिए बहुत से प्रस्ताव रखे गए लेकिन कोई बजट की कमी की कारण तो कभी technical challenges की वज़ा से कोई भी plan successfully implement नहीं हो सका दुस्तो कोई भी company तभी किसी बड़े project में हाथ इसलिए डालती है जब उसे कुछ फाइदा हो Titanic को बाहर कैसे निकाला जाए इससे पहले कोई भी ये सवाल उठाएगा कि आखिर क्यों निकाला जाए जो भी कीमती समान इस ship पर था वो निकाल लिया गया है किसी ने अर्बो रुपई खर्च कर इसे पानी से बाहर निकाल भी लिया तो क्या वो अपने लगाए गए पैसो को कभी रिकवर कर पाएगा Titanic को निकाल कर अगर इसका एक म्यूजियम भी बना दिया जाए तो भी रिटन्स और इन्वेस्टमेंट में कई सो साल लगेंगे हलाके इस ships के साथ कई emotions भी जुड़े हैं कि ये हंगरी बैक्टीरिया साल 2030 तक इस ship को पूरा गयब कर देंगे कई समुंद्री जीवों ने भी इस पर अपना बसेरा बना लिया है युनेसको ने भी साल 2001 में इस ship रेक को अंडर वाटर कल्चरल हैरिटेस की एक पोटेक्टिक साइट डिक्लियर कर दिया अगर वर्तमान की बात करें तो टाइटैनिक के हलाद भी कुछ ऐसे बन चुकी है कि उसे बाहर निकालने में जितना खर्चाएगा उतने में तो शायद एक नया जहाज खरीदा जा सके इसलिए दोस्तों सीधे तोर पर कहूं इन सभी बातों का कन्फ्यूजन ही है कि टाइटैनिक अब तक बाहर नहीं निकाला जा सका और शायद कभी निकाला भी ना जाए क्योंकि पॉइंट नमबर वन टाइटैनिक इतनी बुरी स्थिती में है कि उसे जरा भी छेडा गया तो वो धूल की तरह बिखर जाएगा पॉइंट नमबर टू जहाज का मलबा समुदर में कुछ जादा ही गहराई में है जहां तक पहुंसना और काम करना बेहत मुश्किल है और पॉइंट नमबर त्री हम इसे बहार निकाल कर करींगे गया इसलिए ये कहा जा सकता है कि टाइटैनिक को शायद कभी रिकवर नही किया जा सकेगा इसकी मलबे की खोज होने के बाद 30 साल से भी जादा का समय बीच चुका है नहीं कि टाइटैनिक के अवशेशों के पास अब बहुत जादा समय बचा है मगर ये भी सच है भले ही ये शिप पारी के अंदर से कायब हो जाए भले ही इसका नामों निशान भी बचें लेकिन फिर पी टाइटैनिक की कहानी और रहसे आने वाली कई पीडियों का ध्यान अपनी और खीचेंगी इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिस्तेदारों के साथ शियर कीजिए और साथ ही साथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुं सकें धन्यवाद दोस्तों